जय जोहार, मागड़ देवी, भगवान बंशिधर, और शहीद निलामबर पितामबर के इपावन भुमिपार, रौवा सबके रामराम, ओ गोई ठिक ठाक बाना, आपने कुछ महने पहले दिल्ली में लगातार तीसरी बार भाजपा-NDA सरकार बनाई, अब जारखंड में विधान सभा का चुनाव है, हम सभी को मिलकर यहां भाजपा-NDA के नेत्रुत्व में डबल इंजिन सरकार बनानी है, बनाएंगे, पक्का बनाएंगे, हर बुथ में जाके महनत करेंगे, आपका ये प्यार, ये उमंग, मैं देख रहा हूँ, जितने लोग पंडाल में है, उससे दो गुना लोग बार दूप में खड़े हैं, और मैंने देखा, यहाँ एक बेटी, बहुत बढ़िया पेंटिंग बना करके लाई थी, बेटा वो पेंटिंग मुझे मिल जाएगी, आपने उसमें पता लिखा हैं अपना, आई ये कैसे कर दिया, अज़ा लिख करके दे दो, मैं आपको चिठी भेजूँगा, बहुत बढ़िया चित्र बनाया आपने, यह हमारे अपसर लोग ले गए हैं, वो जुरुम मुझे मिल जाएगा, लेगे ना पता लिख करके जड़ा दे देना, वो हमारे लोग आजाएंगे, मैं आज आप सब का आशिरवाद मांगने आया हूँ, आज जार्खन में हर तरफ एक ही गुंज है, रोटी, बेटी, माटी की पुकार, जार्खन में भाजपा एंडिये सरकार, मैं फिर से बुलाता हूँ, बोलेंगे, सब बोलेंगे, रोटी, बेटी, माटी की पुकार, रोटी, बेटी, माटी की पुकार, इस समय, छट के महा परवका, उच्छा भी चारोतर अरब दिख रहा है, मैं छटी महिया की उपासना करने वाले, सभी ब्रतियों को भी, अपनी शुप कामनाए देता हूँ, साथियों, जार्खन के ये चुनाव, ऐसे समय हो रहे हैं, जब पूरा देश, जब आज जादी के सौ साल होंगे, तो हिंदुस्तान को विख्षित होने का संकल्प लेकरके, पूरा बेश आगे बढ़ रहा है, यानि आने वाले पतीस वर्ष देश के लिए भी और जार्खन के लिए भी बहुत महत्वपूर है, देश की आजादी के सो वर्ष पूरे होंगे और जार्खन भी तब पच्चास वर्ष का होने वाला है, भाजपा ने तो जार्खन के लोगों की आकांख्षाओं का सम्मान करते हुए, जार्खन अलग राज्ज का निर्मान किया था, और कुछ लोग जो यहां बैटे वो कहते थे, हमारी च्छाती पे जार्खन बनेगा, अरे उनकी च्छाती पे जार्खन बन गया, लेकिन जार्खन के कुछ नेता, उनकी गोदी में जाके बैड़ गए, विक्षित जार्खन बना ले के लिए, बीते दस वर्षों में, जार्खन के इंफ्रासेक्टर पर, बहुत आदूनिक फोकस किया गया है, ये परदा नीचे करो, पीछे लोगों को दिखाई नहीं देता है, जार्खन को देश के दूसरे हिस्सों से जोड़ने वाली सड़कों को आदूनिक और चवड़ा किया जा रहा है, यहां रेल कनेक्टिविटी को ससकते किया जा रहा है, आज जार्खन को बारा आदूनिक बंदे भारत ट्रेने कनेक्ट कर रही है, गंगा जी पर जो वोटर वे बन रहा है, उससे भी जार्खन कनेक्टेड है, जगदीशपूर, हल्दिया, बोकारो, धामरा, एक गैस पाइपलाइन जार्खन वालों को सस्ती गैस पहुँचाने में मदद कर रही है, यानि जार्खन में बहतर सुविदाओं के लिए, यहां के किसानों, यहां के उद्योगों को बल देने के लिए, केंद्र सरकार अपनी तरफ से हर कोशिश कर रहा है, यह तब है, जब जार्खन में जेमेम सरकार ने विकास के हर काम में रोडे अटकाने की कोशिश की है, लेकिन हम इमामदारी से, जार्खन के विकास की हर कोशिश पूरी ताकत से काम कर रहे हैं, जब यहाँ आप डबल इंजिन के सरकार बनाएंगे, तो राज्य का विकास भी डबल तेजी से होने लगेगा, साथियों, भाजपा जार्खन की सुविदा, सुरक्षा, स्थीर्ता और सम्रुद्धी की गारंटी के साथ चुनावी मैदान में उत्री है, मैं जार्खन भाजपा को बहुत बहुत बधाई देता हूँ कि कल जार्खन बीजेपी ने बहुती शांदार संकल्प पत्र जारी किया है, ये संकल्प पत्र, रोटी, बेटी और माटी के सम्मान, सुरक्षा और सम्रुद्धी के लिए समर्पीत है, माताओ, बहनों, बेट्यों के लिए, उनके कल्यार के लिए, उनके हक्तों के लिए, इसमें अनेक संकल्प लिए गए है, गोगो मोदी दिदी योजना, गोगो दिदी योजना, ये हर महिने, माताओ, बेट्यों को, इक्की सो रुपिये मिलेंगे, मेरी गड़ीप परिवार की माताओं, बेट्यों को पहले, हमने उजवला योजना के तहत, मुप्त गैस कनेक्शन दिये, अब जारखन में बनने जा रही, भाजपा एंडिये सरकार, पांसो रुपे में सिलेंडर देगी, अगले साल दिपावली और रक्षा बंदन पर, जारखन की बेहनों को, दो मुप्त सिलेंडर भी मिलने वाले हैं, भाजपा ने ओडिशा की, छत्तिश गड़ की, मद्ध पुदेश की बेहनों को, ये गोशना की, और लागू भी कर दिया, उनको पहुंचा भी दिया, इसलिए एक तरफ भाजपा का गारंटी पुरा करने का ट्रेक रिकार्ड, वहीं दूसरी तरफ, जेमेम, कॉंग्रेस, आरजेडी के जूठे वाइदे, इन्होंने पांच साज तक माताओ बेहनों के लिए कुछ नहीं किया, अब जब भाजपा की योजनाय सामने आई है, तब उन्होंने आनन फानन में महिलाओं की आँख में दूल जोंकने के लिए नकल करके नहीं नहीं गोशनाय की है, अरे जो लोग शाय नकल तो कर सकते हैं, लेकिन भाजपा के पास जो नेक है, नियत है, वो नेक नियत कहां से लाओगे, और इनकी योजनाय कभी अप करेंगे तब करेंगे दिसंबर डिकना फ्रणा, अरे तुम्हें नहीं वाले नहीं हो भाई, ये चुनाव में बिदाई पक्की है, साथियों, जे एम एम कॉंगरिस वालों ने आपको गरीबों के घर के नाम पर भी दोखा ही दिया है, केंद्र की हमारी सरकार ने प्रदान मंत्री आवाज योजना के तहट जारखन में सोला लाख गरीबों के घर बनाए, सोला लाख कितने, सोला लाख गरीबों के घर कितने, यह अकड़ा बहुत बड़ा होता है भाई, और यह घर किसको मिले, SC, ST, OBC, जिनके पास पक्का घर नहीं था, ऐसे मेरे SC, ST, OBC परिवारों को मैंने काम किया है, करीब एक लाख पुन्रह अजार घर तो यहाँ, यह हमारे गड़वा जिले के गड़ीब परिवारों को मिले है, अब आप कह रहे थे, कि यहाँ पहले कोई प्रधान मंत्री नहीं आया, यह मोधी पहला प्रधान मंत्री है जो यहाँ आया, जो बड़े बड़े अच्छे अच्छे काम होते हैं न, वो मेरे नसीब में ही लिखे हुए है, अरे गड़वाल के लोगों का प्यार पाना, आसिरवाद पाने के लिए भी तो नसीब चाहिए, यह नसीब मोधी को मिला है, इसलिए आपके आसिरवाद पाने के लिए आपके सपास आ गया, लेकिन जे-म-म कॉंग्रेट से आप पूछिए, कि अब वह आवास योजना का क्या हुआ भई? क्यों इस योजना का नाम लेकर आपके साथ विश्वात किया, गात किया गया? साथ क्यों? लोग सभाद चुनाव के दोरान मैंने, देश भर में तीन करोड नए घर बनाने की गारंटी दी थी, हमने सरकार बनते ही, इज गारंटी पर काम भी शुरू कर दिया, अब जारखन भाजपाने भी 21 लाख नए आवाज बनाने का संकल्प लिया है, जारखन के हर गड़िप के पास पक्का गर हो, ये भाजपा की गारंटी है, अज़ा मेरा एक काम करोगे भाई, सब के सब हाथ उपर किर के बताईए करोगे, पक्का करोगे, देखिए, इस चुनाओं में जब आप लोगों के लिए के मिलने जाएं, तो कहीं अगर आपको, लोग अगर जुग्गी जौपणी में रहते नजर आते हैं, कोई कच्चे घर में मिट्टी के छोटे से, जगापे अगर रहता है, आप उसको कहना, कि यहां 23 तारी के बाद, भाजपा सरकार बनने वाली है, और उसको कहना, कि मोदी जी आये थे, और उन्होंने कहा है, कि उसका घर पक्का बन जाएगा, मेरी तरफ से कह देना, आप ही मेरे लिए मोदी है, यहां का मेरा हर कार करता मोदी है, आप बादा कर देना, कर दोगे, मैं पुरा करूंगा दोस्तों, साथियों, जारखन के नवजवानों में, टैलेंट की कमी नहीं है, देशने युवाओं का टैलेंट, यह अमारे जारखन की बेटियां, अमारे जारखन के बेटें, खेल के मदान में, जारखन का जज़वा दिखाते हैं, जारखन के युवाओं का सामर्त बड़े, उन्हें नए अवसर मिले, यह सरकार की जिम्मेदारी होती है, लेकिन जेमेम, कॉंग्रेज, आरिजेडी ने जारखन के युवाओं के साथ भी, दोखा ही किया है, लेकिन यह बादा पुरा नहीं किया, बादा किया था क्ने किया था, बादा किया था क्ने किया था, जूट बोल करके वोट ले गए थे कि नहीं ले गए थे, फिर आपका बादा तोड़ा कि नहीं तोड़ा, आपको एक रुपिया भी दिया नहीं न, अब उनको सजा दोगे कि नहीं दोगे, साथ्यों इतना ही नहीं, बर्तियों में धांदली, पेपर लेख, ये तो जैसे यहां का उद्योग बन गया उद्योग, सिपाई भर्ति के दोरान, जेमेम सरकार की लापरवाई के कारण, कई नव जवानों की दुखद मृत्ति हो गई, अब जारखंड भाजपा ने, इस थीती को बदलने का संकल पलिया है, जारखंड में भाजपा सरकार बनने के बाद, तीन लाख सरकारी पदों को, पारदर्सी तरीके से भरा जाएगा, अभी हरियाना में लोगों ने तीछरी बार भाजपा सरकार बनाई, अभी एक महिना नहीं हुआ है, वहाँ के नवजवान डबल दिवाली मना रहे हैं, क्यों? सरकार ने आते ही, बिना खर्ची, बिना पर्ची, पचीस हजार लोगों को रोजगार दे दिया, वादा किया था, पुरा कर दिया, लाखो नवजवानों के लिए, युवा साथी बत्ता देने का संकल पर भी लिया गया है, युवा साथी बत्ते के तौर पर, यहाँ युवाओं को दो हजार रुपिया दिये जाएंगे, सभी परिख्षाओं के लिए, बार्शी केलेंडर जारी होने से, पेपर लिग माफिया पर भी लगाम लगेगी, केंद्र सरकार पहले ही पेपर लिग करने वालों के लिए, सक्त सजा देने का कानून बना चुकी है, साथियों, हमने लोग सबाचुनाव के दरवान, देश के करोडों नवजवानों के लिए, रोजगार, इंटरंसीब, और काउशल विकास की गारंटी दी थी, पहले सौ दिन के भीतर ही, इसके लिए, दो लाख करोड रुपिये से अधिक का, पी-एम पैकेज हमने गोशिट कर दिया, पी-एम इंटरंसीब कारिकाम लागू हो चुका, इसके तहट हजारों नवजवानों ने रेजिस्ट्रेशन भी कर लिया है, बड़ी कमपनियों में इंटरंसीब पर पी-एम पैकेज के तहट यहां के युवाओं को भी हर महिने पाँच हजार रुपिये मिलेंगे, साथियों किसानों का हीत, किसानों की आय बढ़ाना ये भाजपा की प्रात्मिक्ता है, जारकन भाजपा ने धान की सरकारी खरीद 3100 रुपिये प्रती क्विंटल करने का भी फैसला लिया है, कितना, कितना, 3100, कितना, कितना, हर किसान के घर जाके बताओगे, चोटे और सिमान किसानों के लिए, पसुपालकों के लिए भी, आर्थिक मदद की योदना गोशित की है, यही नहीं आदिवासी परिवारों की आजी भी का बढ़ाने के लिए भी, अनेक अच्छी गोशनाये की गई है, हर आदिवासी ब्लोक में कैदू पत्ता, महुआ और मस्रूम जैसे उत्पादों से जुड़ी प्रोसेसिंग और स्टोरेज क्छमता बनाई जाएगी, साथियों, मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ, कि इन गोशनाओं को पुरा करने के लिए भाजपा एंडिये सरकार पूरी ताकत से काम करेगी, और यह मोदी की आपको गारंटी है, साथियों, आज कल अफ्वाएं फ्यलाना, इसका एक बड़ा उद्योग चल पड़ा है, कुछ लोग भाती-भाती की दुकाने खोल करके बैठे हैं, वो अफ्वा फ्यलाने का माल बेच रहे हैं, आपको ऐसी किसी भी अफ्वाव में नहीं आना है, मुझे याद है, जब मैं PM किसान सम्मान निदी योजना लागू की थी, 2018 में, तो ये जेमम वालों ने यहां के गाउं गाउं जाके किसानों से जूठ बोला, और क्या बोला, उन्हों का देखिए, ये मोधी अभी पैसा भेज रहा है न, वो खाते में मत डलवा देना, इससे मत धुरूण न, क्योंकि चुनाव जितने के बाद, मोधी ये पैसा ब्याद समय तुमसे पापिस ले लेगा, ऐसा जूठ चलाया, और मेरे भले-भाले गाउं के किसान भाईयों ने, मोधी जो पैसा भेज़ता था लेना मना कर दिया, बोले हम नहीं चाहिए, हमको पैसा देना पड़ेगा, जब दुबारा उन्नीस में आपने मुझे सेवा का मोका दिया, तब जाकर के सत्च का पता चला, कि जेमेम वाले कितना जूठ बोलते थे, इस बार भी, रोज नए नए जूठ फैलाने का काम, एक परिवार दिल्ली में ये धंदा करता है, दूसरा इधर जार घंड में करता है, मुझे खुसी है, कि आज, पी-एम किसान सम्मान निदी के 600 करोड रुपिये, कितने? यह आख़े इतने बड़े हैं न, याद रखोगे तो सामने वाली कि आखे खुल जाएगी, कितने? यह 600 करोड का क्या किया? बताओं? बताओं क्या किया? आपको चुन करके आपको भी आस्तरी होगा, अकेले अपने गड़वा जिले के, जो किसान है, जिनको हर महिन, हर साल, जो मैं दो-दो-जार करके तीन बार 6000 पर बेचता हूँ न, अकेले गड़वा जिले में, हमारे किसानों के खाते में, मोदी ने 600 करोड रुपिया भेजा है, 600 करोड, इसलिए कहता हूँ याद रखोगे, कितना, कितना, साथियों, आजजादी के बाद ही, कॉंगरेस की राजनीति का बहुत बड़ा आधार रहा है, जनता से जूट, जनता को धोखा, ये जूट्थे वाइदे करके, मतदाताओं को दोखा देते हैं, हमारे निर्दोस भले भाले, हमारे नागरिकों को, उनकी आँख में दूल जोग देते हैं, अभी ताजा ताजा, हरियाना ने भी, इनको सबक सिखाया है, वहाँ भी इनों ने जूट पहलाने की बहुत कोशिश की थी, महिलाओं, किसानों, नवजवानों, SC, ST, OBC, सभी को कुछ न कुछ जूट बेचने की कोशिश की थी, लेकिन हरियाना वालों ने इनके जूट को टिक ने नहीं दिया, कॉंग्रेस और उसके साथी जहाँ जहाँ भी जूट बोलकर सब्ता में आये हैं, उस राज्योगों उन्हों ने बड़बाद कर दिया है, इन्होंने हीमाचल को तबाग करके रख दिया है, वहाँ करमचारियों के सामने, सेलरी और पेंशन तक का संकट आने लगा है, अपने हग का डिये पाने के लिए कर्मचारियों को आंदोलन करने पड़ रहे है यहां जो सरकारी मुलाजिम है न वो जरा हिमाचल के अपने परिचेद हो तो पूछ लो क्या हाल करके रखा है इनों ने तेलंगणा में भी कॉंग्रेस सरकार के जूठे वाइदों की वज़े से वहां की जनता पस्त पड़ गई है करनाटका में जो कुछ हो रहा है उससे तो कॉंग्रेस के भीतर ही दमासान बता है कॉंग्रेस के जो अध्यक्ष है उन्होंने भी मान लिया है कि कॉंग्रेस जूठी गारंटी देती है मैं तो हैरान हूँ पता नहीं कैसे हमारे खड़गे जी के मूँ से जाने अंजाने में सच निकल गया उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस की जो अनापसनाप गोशनाएं हैं ये राज्यों को दिवालिया कर देगी इसलिए आपको कॉंग्रेस और उसके साथ्यों की गोशनाओ पर कभी भी भरोसा नहीं करना है मेरी बात मानोगे पक्का मानोगे साथ्यों जार गण का एक और बहुत बड़ा दुश्मन है और वो है परिवारवाद जे एम एम कॉंग्रेस और जेडी ये तीनों दल गोड परिवारवादी है ये लोग चाहते हैं कि सत्ता की चाबी केवल इनी के परिवार के पास रहे जे एम एम का यही मोडल है अगर कोई अपनी काबिलियत से आगे बड़ भी गया तो उसके साथ कैसा वरताव करते हैं ये भी हमने देखा है हमारे चमपई सोरेंच जी के साथ इनोंने क्या किया इन लोगोंने एक आदिवासी बेटे को अपमानित करने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी जिनके लिए अपने परिवार से बड़ा कुछ नहीं है वो जारखन के आप सभी लोगों की परवा कैसे करेंगे वला इसलिए जारखन के हर नवजवान से कहूंगा ऐसे स्वार्थी दलों को अच्छे से सबक सिखाना है भाईयों बैनों जब मैं कहता हूं कि मेरा अपना परिवार हो या नहों लेकिन आप सब मेरा परिवार है मेरी बात में आपको सच लगता है कि नहीं लगता है क्या मैं आपके लिए जीता हूं कि नहीं जीता हूं क्या मैं आपके लिए दिन रात काम करता हूं कि नहीं करता हूं मैं दिन रात आपके लिए सोचता हूं कि नहीं सोचता हूं इस देश के किसी नागरीत को इस बात में शक नहीं है मेरे लिए सबकोच 140 करोण मेरे देश वासी है उनके लिए सबकोच उनका अपना परिवार है साथियों आप भी जानते हैं ब्रस्टाचार दीमक की तरह देश को खोकला करता है ब्रस्टाचार सबसे अधिक गरीब को दलीत को पिछडे को आदिवासी को सबसे जान्दा दुखी करता है बरबाद करता है तबाह कर देता है जार्खन ने तो बीते पांच सालों में देखा है कि कैसे जे-म-म कॉंग्रेस आर-जे-डी सरकार ने ब्रस्टाचार की सारी सिमाए तोड़ दी है मुख्यमंत्री हो मंत्री हो बिधायक हो सांसद हो ऐसा कोई बचा नहीं जिन पर ब्रस्टाचार के संगीन आरोप नहीं है जे-म-म के मंत्री के लोगों के पास से क्या निकलता है नोटो के पहाड क्या निकलता है क्या निकलता है मैंने तो आखो से कभी नोटो के इतने पहाड नहीं देखे मैंने टीवी पर देखा कि लूट के नोटो के पहाड इतने बड़े होते है अरे इंसान तो छोड़िये मशीने गिनते गिनते ठक गई थी और ये पैसा किसका था भाई ये पैसा किसका था ये पैसा जारखन के लोगों का ठाक नहीं था ये पैसा जारखन के नवजवान का ठाक नहीं था ये पैसा जारखन की बेटियों का ठाक नहीं था ये पैसा जार खंड के गरीबों का थाग नहीं था, ये पैसा जार खंड के मेरे किसान बाईयों का थाग नहीं था लूट लिया कहीं रोड बननी थी कहीं बसड़्या बनना था कहीं एपुल्या बननी थी कहीं स्कूल अस्पथाल बनना था कहीं बिजली की लाइन पोर्च नी थी साब कुछ लूट लिया आपके हक का आपके थिकार का यह इनोंने लूटा है यह आपका जेब काटने वाले लोग है साथियों मुझे इस छेत्र के ब्रस्थ जनप्रतिरिज्यों की भी रिपोर्ट मिली है इनोंने तो आपके हक के पानी के नल तक को नहीं छोड़ा हमने हर गार जल पहुंचाने की इतनी बड़ी योजना बनाई केंद्र सरकार ने दिल्ली से हजारों करोर रुपिया भेजा लेकिन यहां जे एम एम कॉंगरिस के लोगों ने वो पैसा भी क्या किया क्या किया और अपनी तीजोरी में भर लिया देश में जहां भाजपा सरकारे हैं वहां अनेक रज्यों में हर गर जल अभियान बहुत सफलता से चल रहा है लेकिन जारखन में हमारे प्रयासों के बावजुद भी धेर सारे पैसे बेजने के बावजुद भी घर घर नुंदल पहुंचाने का काम ठप पड़ा है और अभी आपके समनेता बता रहे थे बाचन में कि मोदी जी गड़वा को पानी मिल जाए न गड़वा को पलाएंद रुख जाएगा मैं आपकी बाच से सहमत हूँ साथियों मैं जे इस गुजरात से आता हूँ उज गुजरात में कच्छ और सवराष्ट्र ऐसे ही पानी की मुसीबत में जीता था पानी की ट्रेने भेजनी पड़ती थी वो हाल था जब 2001 में वहां के लोगों ने मुझे काम दिया मुक्खमंत्री का मैंने पानी के पीशे पड़ गया मैं मैंने कहा मैं पानी पहुँचा के रहूंगा और बड़ा जनांदोलन खड़ा किया वर्षा की एक-एक मुंद पानी रोकने का भियान चलाया मरी पड़ी नदियों को जिंदा करने के लिए लोगों को लगाया और जिस कच्छ और सवराष्टों से पलायन होता था आज पानी तार बन गया और लोग पापी साने लग गए भाईयों भाणों अगर दिल में कुछ करने का जज़बा होना तो मेरे गढ़वा भी पानी दार बन जाएगा और एक बार पानी पहुचा तो पलायन तो रुकेगा जो पलायन होके गए न वो भी वापिस आ जाएंगे दोस्तों जन भागिदारी से बर्षा की एक एक मुंद बचा कर हम समस्याओं का समाधान कर सकते हैं साथ क्यों आज एक खेत्र बालू तसकरी का बहुत बड़ा केंद्र बन चुका है बालू बोलते ही आपको सब बिखाई दिया सच्चा ही यह है कि जारखन की सरकार माफिया की गुलाम बन गई है जंता पलायन के लिए मजबूर है और यह लोग सरकारी ठेकों में बंदर बांट करने में ब्रत है यहां पर काम धंदा बंद होता जा रहा है लेकिन ट्रांसपर पोस्टिंग का धंदा खूब फल फुल रहा है इसलिए आपको याद रखना है जे में कॉंग्रेस आरजेडी ने यह जो माफिया तंत्र बनाया है ना भाजबा इंडियों को दिया आपका हर वोट उस पर चोट करने के लिए देना है साथियों जे में कॉंग्रेस आरजेडी ने तुस्ती करन की नीती को चरम पर पहुंचा दिया है यह तीनों दल सामाजिक ताना वाना तोड़ने पर आमाद है यह तीनों दल गुस पेठ्या समर्थक है बंगला देशी गुस पेठ्यों के वोट पाने के लिए ये इन गुष्पेठियों को पूरे जानखन में बता रहे हैं जब स्कूलों में सरस्वती बंदना तक पर रोक लगने लगे तो पता चलता है कि खत्रा कितना बड़ा है जब तीज त्योहारों में पत्थरबाजी होने लगे माता जुर्गा को भी रोक दिया जाए जब कर्फ्यू लगने लगे तो पता चलता है कि सिजी कितनी खतरनाक है जब बेटियों के साथ शादी के नाम पर छल कपट होने लगे तो पता चलता है कि पानी सिर के उपर से गुजरने लगा है जब गुश्पेट का मामला कौट में जाए और प्रशासाम इसे इंकार करे तो पता चलता है कि सरकारी तंत्र में ही गुश्पेट हो चुकी है यह आपकी रोटी भी छिन रहे हैं यह आपकी बेटी भी छिन रहे हैं और यह आपकी माटी को भी हड़प कर रहे हैं अगर जे एम एम कॉंग्रेस आर जेडी की यही कूनिती जारी रही तो जारखंड में आदिवासी समाज का दाइरा सिकुड जाएगा यह आदिवासी समाज और देश की सुरक्षा दोनों के लिए बड़ा खत्रा है इसलिए इस गुस्पेठ्या गडबंदन को अपने एक बोट से उखाड फैंकना है फैकेंगे एक एक बोट रोटी बेटी माटी को बचाएगा बचाओगे साथियों जारखन का तेज विकास तभी संभव है जब यहाँ ऐसी सरकार हो जो केंद्र की योजनाओं को तेजी से लागू करें इस लोग खुद काम करते नहीं और दूसरों को भी काम करने नहीं देतें दसकों तक इनके कुशासन का नतिया जारखन ने भुखता है गडवा हो पलामू हो राज्य के असने एक जिले हैं जीन को इनोंने पिछड़ा गोशित कर रखा था हमने यहाँ के विकास को प्राथ विक्ता दी देश के जो अच्छे और इवापसर है उनको यहाँ तैनाद किया ऐसे जो हमारी आकांग्छी जीले है वहाँ अस्पताल, स्कूल, कॉलेज, रोड, रेल, इंटरनेट ऐसी हर सुविदा को प्राथ विक्ता दी जा रहा है यह लोग कैसे योजनाओं में भी रोड़े अटकाते है इसका उतारन उत्तर कोयल जलाशे मंडल डेम है कई दसक पहले इसका अंदिर्मान कारिय शुड़ूआ था यह समय पर बन जाता तो लाखों किसानों को इसका लाब मिलता पानी के लिए तरसना न पड़ता हमने इस परियोजना को गती देने का फैसला किया इसके लिए हजारों करोड पे शिक्रुत किये 2019 में इसकी आधार सिला रखी गई लेकिन यहां रोडे अटकाने वाली जेमेम सरकार बन गई यहां जो डूबक शेत्र के प्रभावीत है उनके लिए पिछले साली हमने राज सरकार को स्पेशल पैकेज की मंजूरी दे दी लिकिन राज सरकार ने प्रभावीतों कोई पैसा भी नहीं जिया लूटने में लगे रहे यहां भाजपा एंडिये सरकार मनते ही इस योजना पर तेजी से काम किया जाएगा साथियों यहां अगर भाजपा सरकार रहती ही तो सोनकन हर पैपलाइन सिंचाई पर योजना कबकी पूरी हो चुकी होती इसी तरह यहां जो चियांकी एरपोर्ट है इसको हम सस्ती हवाई यात्रा वाली योजना उडागन में शामिल करना चाहते है लेकिन यहां की सरकार इसमें भी दिल्चस्पी नहीं ले रही है हमने परामो और गड़वा के लिए सोलर पार्क स्विक्रुत किये गए है जेमें की सरकार लोगों को अद्लेरे पर रख रही है लेकिन इन परियोजनाओं के लिए जमिन नहीं दे रही है यहां के नौजवनों को नौकरिया मिले जारखन का विकास हो यह इन लोगों को मंजूर नहीं है साथियों भाजपा एंडिये विकास और विरासत दोनों को महत्व देते है हम उन खेत्रों उन वर्गों के विकास पर भी सेथबल दे रहे हैं जो अतीत में पिछड गए थे हम आदिवासी खेत्रों का विकास भी कर रहे हैं और आदिवासी विरासत को भी पुरी शान से आगे बढ़ा रहे हैं यह भाजपाई है जो पुरे देश में आदिवासी परंपरा कला संस्कुर्थ के लिए सबर्पीत दस बड़े संग्राहले बना रही है राची में जो भव्य संग्राहले बना है उसके उद्गार्ण का आउसर मुझे मिला था कुछ दिन बाद ही दर्तियाबा बिर्शाम मुंडा जी की जन्म दिवस है ये भाजपा एंडिये सरकारी है जितने धर्तियाबा के जन्म दिवस को जन जातिये गवरव दिवस गोशित किया था इस वर्ष का आयो जन तो और भी विशेश है इस पंदरा नमंबर से अगले दो वर्ष तक दर्तियाबा बिर्शाम मुंडा जी की देड़ सोवी जन्म जन्म जन्ति के समारों देश भर में मनाये जाएंगे पुरा देश जन्म जातिये गवरव वर्ष का उत्षव मनायेगा पुरा देश इसमें सामिल होगा पुरी दुनिया भगवान बिर्शाम मुंडा और आजी वासी समाच के योगदान को जानने समझने लगेगी साथ योज जारखंड का तेज विकास बाजपा की गारंटी है एंडिये की गारंटी है इसलिए मैं गडवा से पूरे जारखंड के भाई बेनों से आगर करूंगा बाजपा के आजसु के जेडियू और लजेपी के उमीदवार जहां जहां है उनको भारी मतों से विज़ेई बनाए हमें मिलकर जारखंड को विकास के उस सफर पर ले जाना है जो पूर्वी भारत के विकास को तेजी दे सके आप इतनी बड़ी संख्या में आए हमें आशिरवाद देने के लिए मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ लेकिन मेरा एक काम करेंगे सबके सब लोग हाथ उपर करके बताएं मेरा एक काम करेंगे जरा जोर से बताए करेंगे गर गर जाएंगे लोगों से मिलेंगे एक काम करना हर परिवार में जाके कहना कि अपने मोदी जी गड़वा आये थे और मोदी जी ने आपको जोहार कहा है मेरा जोहार पहुंचा देंगे मेरा राम राम पहुंचा देंगे एक नवजवान बहुत बढ़िया चित्र बनाकर के लाए हैं हमारे सेकुरिटी वालों से कहुंगा कि जरा वो चित्र उनसे लीजिए जरा पीछे अपना पता लिग दे ना भईया मैं आपको चित्टी बेजूंगा इसके पीछे आपने एड्रेस लिग जेना जरा ले लीजिए फोटोग्रापर को कोई चित्र हुन से ले लीजिए मेरा दाद बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद